हलो एब्रीवन स्वागत करती हूँ आप सभी का फूट फ्रों माई किचन में आज हम बनाएंगे अर्बी की बिल्कुल नए तरीके की सबजी जो खाने में बहुत स्वादिस्ट लगती है आप इसे रोटी चावल के साथ खा सकते हैं और यह बहुत जल्दी बन जाती है और हम इसे बिल्कुल नए तरीके से बनाएंगे तो अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कॉमेंट सेक्शन पर मुझे कॉमेंट कीजिए तो चलिए हम इसे बनाते हैं तो यहां मैंने अर्बी लिया है तो अर्बी को कच्चू भी कहते हैं तो आप अर्बी ले ले इस तरीके से तो यहां देखें मैंने अर्बी ले लिया है अब हमें क्या करना है इसे चील लेना है पूरा अच्छे से चील लेना है इसका चिल का पूरा अच्छे से उतार लेना है तो मैं यहां सबको चील लूँगी और मैं चील के धो लूँगी और भी में थोड़ा सा लसलसापन होता है तो आप ऐसे पहले से चील के चीलने के बाद कम फोगाद उसे दो लेैं तो फिर आप इसे क्या करने कर लें आपको जसेसे पर महें आते हैं ? तो मैंने यहाँ पे सरसो तेल ले लिया है, अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा पाच पूरन डालूंगी, अगर आपके पाच पूरन नहीं है तो आप जीरा या पिर कलॉंजी डाल सकते हैं, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, अब हम क्या करेंगे यहाँ पे प्या माकर का प्याँ जैसे काटा है लच्छो में और डाल दिया है, प्याँ को हमें थोड़ा सा लाल करते वे भूनना है, तो आप प्याँ को जब तक लाल ना हो जाए तब तक भूने, तो हम यहाँ प्याँ को थोड़ा भूनेंगे, तो इस तरीके से करके हम प्याँ को छोड़ ये बिलकुल रहता ना JHilk staring at Tower 5 मसूर दाले आप इस ले ले और हमें से अच्छह से धोल लेना है तो मैंने आदि कट वी लिया है अब हमसे अच्छह से धोलेंगे ढोने के बाद में दोर umbles ins, आहांम से सिटी लगाना है बस दो सिटी लगाना है तो हम इस दाल को पकाना है तो हम यह पानी ले लेंगे इतना दाल अच्छी तरह से डूब जाए और हम इसमें डालेंगे भी थोड़ा सा नमक हम सबजी में भी नमक डालेंगे तो यह थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक तेजपत्ता और उपर हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे ताकि सीटी जब हो ना सीटी जब आती हो तो बाहर नाए दाल तो यहाँ पर हम थोड़ा सा उपर से तेल डाल देंगे तो यहाँ पर से सरसो तेल थोड़ा सा डाल दिया है ताकि सीटी से दाल बाहर नाए और हमें इसे दो सीटी तक तो इसे हम पकने के लिए देते हैं तब तक प्याज की तरफ चलते हैं तो प्याज देखें यहां पर आदा से ज्यादा पक चुका है तो हम यह पर थोड़ा से बून लेंगे एक मिनट तक और उसके बाद हम अपने अरभी के टुकडो को जो हमने अरभी काटके रखी हुई है इसमें डाल देंगे और प्याच के साथ हमें इसे भूनते जाना है अर्बी को मैं अच्छे से भूनना है क्योंकि इसमें जो लसलसापन होता है नो वो इस टाइम पे बून जो कि हमें उसे खतम भी करना और इसे इसका टेस्ट भी अच्छाता है तो आप इसे 5 मिनट तक इस तरीके से भूने एकदम अच्छे से जब तक अरबी में थोड़ा सा लाल लाल पन ना दिखे तो मैंने भून लिया उसके बाद लिया है अधरक का पेश्ट और लेसन का पेश्ट तो आप एक चमच लेसन पेश्ट एक चमच अधरक पेश्ट ले और थोड़ा से यहां पर मैंने धनिया पॉडर लिया है थोड़ा मैं यहां पर जीरा पॉडर लूँगी एक एक चमच और थोड़ी सी मैं यहां पर हल्दी लूँगी तो यहां मैंने हल्दी ले लिया है थो में तो तीन मिनट भूनने के बाद दालूगे तमातर, चुटे चुटकडो में तमाटर कार्टके ले लिया, जो भूने ब्धे मनेका बोलेी फिर इसे हम ढग देंगे इस तरीके से तो अभी मैंसे ढग दूँगी ढग के हम इसे 10 मिनट तक इसी तरह छोड़ना है तो मैंसे अच्छे सेट करके ढग दूँगी तो यहां मैंने ढग दिया 10 मिनट हो गया तो 10 मिनट के बाद हम ढग कर नटाएंगे तो यह देखे किणारे किणारे से तेल आरहा है तो हम इस time पर थोड़ा अच्छे से इसे भून लेंगे तो आप ढग देंगे ना तो खुदबा-कूद किणारे से तेल आएगा और अर्वी भी कुछ हट तक अच्छे से गल जाती है तो फिर हमेंसे भून नर्भी को आप जितना भूने वो अच्छा रहेगा उसका लसलसापन भी खतम हो जाएगा और वो एकदम खुजली भी नहीं करेगा कोई कोई भी बहुत खुजली करता है तो वो भी नहीं करेगा तो इस टाइप हमें पानी डाल देना इस टाइम पर तो मैंने यहाँ अच्छे से पानी डाल दिया है अब मैं यहाँ पर डालूँगे हरी मिर्च तो यह देखिया हरी मिर्च मैंने डाल दिया है बीच से काटके आप दीका अपनै ञHappy आपसे कम जादा कर सकते है मैंने toe गघंड मसाला डाला हैं अब हमें यह जो तेजपत्ता इसे निकालके फेक देना है बस इसका फ्लेवर चाहिए था जो दाल में आ चुका है अब हम क्या करेंगे ना दाल को इस तरीके से देखे दाल अच्छे से पग गया है तो मैंने यह आपे डाल दिया है इस तरीके से आप सब्ची बना आपको बहुत पसंद आएगी एक बार जरूर ट्राइ करेंगे चावल रोटी के साथ आपको बहुत अच्छी लगेगी बना कर खिलाएं एक बार जरूर बना कर ट्राइ करेंगे तो हमने मिक्स कर दिया अब हमें इसे 10 मिनट के लिए से ढग देना है 10 मिनट के बाद इसे उबाल आ जाएगा तो हम इसे ऐसे उपर नीचे कर लेंगे कल्ची के साहता से यह देखिए पूरा अच्छे से गुल के एकदम ठिक हो गया है न अब और अभी आर्वी को चेक करेंगे तो यह देखिए अच्छे से आ रहा ना तो यह पक चुका तो हम इस टाएम पर दालेंगे दनिया की पत्ती से गानिश कर देंगे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रहे है हो तो मेरी वीडियो को लाइक करे मेरी चैनल को सब्सक्राइब करे कॉमेंट सेक्षिन पे मुझे कॉमेंट करे थैंक्यू पर वाचिंग